Divya Sharma www.myfitnessbeauty.com.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूं विजयदशमी के बारे में। विजयदशमी पर जो सदियों से विजय प्राप्ति के लिए जो उपाय किए जा रहे हैं, आज हम उनके बारे में बात करेंगे। ये विजयदशमी जो होती है ये अश्विन शुक्ल दशमी की तिथि को आती है, ये तो हम सब जानते हैं। लेकिन ये जो तिथि है, इस दिन अधर्म पर धर्म की विजय हुई थी। श्री राम जी ने रावण पर विजय प्राप्त की थी। इसीलिए जो कोई भी बुराइयों पर विजय प्राप्त करना चाहता है, अपने कारोबार में रुकावटें आ रही हैं, उन रुकावटों पर विजय प्राप्त करना चाहता है, जो आपके मकसद है, जो आपका एम है, उन पर विजय प्राप्त करना चाहता है, तो जीवन में भय और संकट को दूर करना चाहता है, तो कुछ ऐसे आसान उपाय जरूर करने चाहिए जो कि सदियों से चले आ रहे हैं। आज हम उन्हीं पांच ऐसे बहुत आसान और सदियों से चले आ रहे उपाय की बात करते हैं। सबसे पहले आपको बता दिया जाए कि ये जो टाइम है वो संध्या के टाइम ही पूजा की जाती है, क्योंकि राम जी ने जो विजय प्राप्त की थी रावण पर, वो संध्या के टाइम करी थी। इसीलिए आपको संध्या के टाइम पूजा करनी है और आपको अपराजिता देवी जो है उसके जप करना है। ये जो मंत्र है ओम अपराजिताय नमः, इसका पांच माला आपने जप शाम के यानी कि संध्या के टाइम जरूर करना है अपने सभी कामों पर विजय प्राप्त करने के लिए, जो भी नकारात्मक विचार हैं उन पर विजय प्राप्त करने के लिए। इसके अलावा आपको क्या करना है, अगर आप कर सकते हैं तो विजयदशमी से लेकर आगे के 43 दिन तक रोज एक लड्डू कुत्ते को जरूर खिलाएं। ऐसा करने से हमारी जो बुराइयों से विजय होती है वो हमें मिलती है। इसके अलावा आपको बता दिया जाए, जब उन्होंने राम जी ने संध्या के टाइम रावण पर विजय प्राप्त करी थी, तब देवताओं ने आकाश से फूलों की बारिश की थी। इसीलिए आपको संध्या के टाइम चंद्रमा के दर्शन आंखों के लिए, हेल्थ के लिए और वेल्थ के लिए जरूर करने चाहिए। इसके अलावा आपको आटे की गोलियां बनानी है, छोटी-छोटी, आप जितनी चाहें उतनी बना सकते हैं। और यह गोलियां आपने श्री राम का जप करते हुए बनानी है, जय श्री राम का जप करते हुए बनानी है। और आपने जय श्री राम का जप करते हुए ये माल गोलियां बनानी है और ऐसे ही आपने मछलियों को खिलानी है। ऐसा करने से आपको राम जी की कृपा प्राप्त होगी।
इसके अलावा एक और उपचार जो आपने जरूर करना है वो है आपने हनुमान जी को सुबह के टाइम गुड़ चने का भोग लगवाना है और शाम के समय उन्हें लड्डू का भोग लगवाना है प्रगति प्राप्त करने के लिए। ये ऐसे उपाय हैं जो सदियों से चले आ रहे हैं। अगर आप भी चाहते हैं अपनी इच्छाओं पर विजय प्राप्त करना, अपनी इच्छाओं को प्राप्त करना, तो ये काम जरूर करें। ये थी इंफॉर्मेशन VijayaDashmi पर किए जाने वाले कुछ अच्छे उपाय के बारे में। ये इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज अपने कमेंट्स के द्वारा जरूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें। मिलते हैं एक और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.